नमस्कार, ये है करी पत्ते का पौधा। इसे यहाँ कई गमलों में लगाया हुआ है। इसकी पत्तियों का उपयोग भोजन को स्वादिष्ट और पौष्टिक बनाने के लिए किया जाता है। पत्तियां तड़का लगाना, चटनी बनाना और अन्य उपयोग में आती हैं। इस इसका पौ, इसके पौधे लगाने के लिए बीज लगाने का सरल तरीका बता रहे हैं। ये करी पत्ते के बीज ये इस तरह के गुच्छे में लगे रहते हैं। ये जून जुलाई में पकने लगते हैं। पकने के बाद काले रंग के हो जाते हैं और ये हरे रंग के बीज में छोटे काले रंग के निशान हैं, यानी ये पकने वाले हैं। इन्हें भी उगाने के लिए लगाया जा सकता है। वैसे इसका पेड़ बड़ा होता है, लेकिन दैनिक उपयोग के लिए इन्हें गमले में लगा सकते हैं। और अब इन्हें उगाना बताएंगे। एक गमले में इस तरह मिट्टी भर लेंगे और अब इसमें बीच में करीब दो इंच गहरा गड्ढा करेंगे इस तरह से। अब एक काला और एक हरे बीज का दाना इसमें डाल देना है। ये देखें इस तरह से। ऊपर से थोड़ी मिट्टी इस तरह डाल देंगे और अब बाजू में इसी तरह गड्ढा करके दो बीज और लगा देना है। और लगाने के बाद इसके ऊपर थोड़ा पानी छिड़क दें। छाया में रखना है इसके बाद, और रोज़ इसी तरह पानी छिड़कते रहें। यहाँ एक बीज है तो वो भी लगा सकते हैं। यहाँ केवल हम दिखा रहे हैं। करीब आठ दिन के बाद ये देखें ये उग आए हैं और इनमें से अभी तीन बीज ही उगे हैं और तीन दिन बाद चौथा बीज भी उग आया है और दो दिन बाद में इतने बड़े हो गए हैं ये। ये देखें, करीब एक दो महीने बाद इन्हें बड़े गमले में लगाया जा सकता है और बरसात में ये जल्दी लग जाते हैं। ताज़ा निकले बीज यदि कहीं मिलते हैं तो छोटे प्लास्टिक के डिब्बे में या छोटे गमलों में लगा लें। पौधे बड़े होने पर यदि जगह ना हो तो दूसरों को दे दें, ये काम अच्छा होगा। और ये देखें इस तरह से उगे हुए पौधे हैं। धन्यवाद, नमस्कार।